Hello friends, welcome to my channels Move in Education. आज का जो lesson प्लान है वो Economics पे है, Economics का है। टॉपिक है निर्धनता के प्रकार, यानी कॉजेज ऑफ पॉवर्टी। तो आइए देखते हैं। मेरा पाठ्य योजना सिक्स है। तो पहले विद्यालय का नाम, कक्षा, विषय, कालांश, दिनांक, अवधि, ये सारी चीज़ें डालेंगे। फिर प्रकरण क्या है हमारा, मेरा प्रकरण है निर्धनता के प्रकार। फिर क्रम संख्या, सामान्य उद्देश्य। क्रम संख्या में फर्स्ट क्या है, देशों, छात्रों को देश की आर्थिक एवं भौगोलिक परिस्थितियों से अवगत कराना, छात्रों में आर्थिक नागरिकता का विकास करना, छात्रों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण उत्पन्न करना, छात्रों की कल्पना, विचार, स्मृति, तर्क एवं विवेक शक्ति की क्षमता का विकास करना, आर्थिक साधनों के ज्ञान तथा संभव उपयोग के माध्यम से व्यवसाय की क्षमता विकसित करना, छात्रों में व्यक्तिगत एवं राष्ट्रीय जीवन स्तर को उच्चतम बनाने की क्षमता विकसित करना, छात्रों को देश की आर्थिक स्थिति से परिचित कराते हुए उसके सुधार के लिए प्रेरित करना, छात्रों में सहकारिता, सदाचारिता, उदारिता आदि सामाजिक गुणों का विकसित करना, उसमें सामाजिक चेतना उत्पन्न करना। टेंथ पॉइंट है छात्रों को तकनीकी रूप से दक्ष बनाना, जैसे वाणिज्य, शिक्षक, बैंकिंग। सामान्य उद्देश्य आपका एक पाँच से लेकर दस के बीच में आ, कभी कितना भी बना सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है। आ, फिर आती है सहायक सामग्री, क्या क्या हम लोग टीचिंग एड्स यूज़ करेंगे, जैसे लपेटन श्यामपट, रोलर ब्लैक बोर्ड है, चौक है, डस्टर है, चार्ट पेपर होगा इत्यादि। मॉडल भी बहुत लोग यूज़ करते हैं। तो जो भी आप टीचिंग एड्स में यूज़ करेंगे उसको एज अ यहाँ पे सहायक सामग्री में लिख देंगे। फिर पूर्व ज्ञान क्या है, छात्र गरीबी गरीबी के कुछ कारण जानते जान जानते रखते हैं या सामान्य जानकारी रखते होंगे बच्चे। फिर प्रस्तावना क्या है देखते हैं। क्रम संख्या, छात्र अध्यापिका क्रिया, क्रम संख्या फिर छात्र अध्यापिका क्रिया, कॉलम बना लेंगे। पहला जो मैं प्रश्न पूछूँगी बच्चों से, भारत में ज़्यादातर जनसंख्या कहाँ पाई जाती है? तो बच्चों का उत्तर क्या रहेगा, उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में ज़्यादातर लोग क्या कर लोग क्या हैं, तो बच्चे बोलेंगे गरीब हैं। गरीबी के कारण क्या क्या है, तो बच्चे बोलेंगे जनसंख्या, पढ़े लिखे ना होना, अशिक्षित, गरीबी। फिर उसी से रिलेटेड गरीबी के और कौन कौन सी समस्या उत्पन्न हो सकती है, गरीबी से और कौन कौन समस्या उत्पन्न हो सकती है। बच्चे समस्यात्मक यानी कि बच्चे मौन हो जाएंगे, तब आप हम आप अपना प्रकरण निकाल पाएंगे।
उद्देश्य कथन क्या होगा? आज हम निर्धनता के प्रकार प्रकार को विस्तार पूर्वक अध्ययन करेंगे। फिर प्रस्तुतिकरण क्या है? प्रस्तुति प्रकरण का अध्ययन तीन शिक्षक बिंदुओं के अंतर्गत किया जाएगा। ठीक है, उसी में विशिष्ट ज्ञान, पहला हम लोग हेडिंग डालेंगे शिक्षण बिंदु, छात्र अध्यापिका क्रिया एंड छात्र क्रिया। तो शिक्षण बिंदु में ही विशिष्ट उद्देश्य डालेंगे। विशेष विशिष्ट उद्देश्य में हमारा ज्ञानात्मक, बोधात्मक और अनुप्रयोगात्मक भी होता है, जो कि हम लोग अभी लिखेंगे। जैसे मैंने अभी स्टार्टिंग में प्रस्तुतिकरण में ही आप लोगों को बताया कि तीन शिक्षण बिंदु होंगे, यानी जो हम लोग तीन पॉइंट लेंगे, जो भी टॉपिक रहेगा हमारा एक सब्जेक्ट से तीन पॉइंट लिया जाएगा। जैसे कि पहला मैंने लिया है भारत में निर्धन
के कारण क्या क्या है वो दिखाएँगे। शिक्षण बिंदु में ये दिखाने के बाद उसका स्पष्टीकरण करेंगे छात्र अध्यापिका क्रिया में। जैसे संपत्ति एवं आयु का असमान वितरण, व्यापारी मंदी तथा बेरोजगारी की अवस्था भी निर्धनता उत्पन्न करती है। व्यापार में मंदी की स्थिति में अनेक लोग दिवालिया हो जाते हैं और उनकी जमा पूंजी खर्च हो जाती है और बेरोजगारी की अवस्था में में भी व्यक्ति व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करने में असमर्थ हो जाता है। फलस्वरूप उसकी कार्य क्षमता घट जाती है। इस प्रकार निर्धनता उत्पन्न हो जाती है। भारत में निर्धनता के कई सारे कारण हैं। या ये आप शॉर्टकट में ये भी लिख सकते हैं कि हमारा जो बेसिक फुलफिल है, नीड्स है, वो नहीं फुल हो पाती है, इसी कारण गरीबी उत्पन्न होती है। वो बेसिक जो नीड्स होती है जैसे कि रोटी, कपड़ा, मकान इत्यादि, आप वो सब भी एज ए शॉर्टकट में लिख सकते हैं। बच्चों को समझाने के लिए भी ये सब बोल सकते हैं। तो छात्र क्रिया क्या है? छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे।
फिर नेक्स्ट है शिक्षण बिंदु, छात्र अध्यापिका क्रिया और छात्र क्रिया। शिक्षण बिंदु में अभी मैंने ज्ञानात्मक, बोधात्मक पिछले पिछले पेज में बताया, यहाँ पे अनुप्रयोगात्मक बताया। फिर छात्र छात्र अध्यापिका क्रिया में कई सारे शिक्षण बिंदु मैंने अभी बताया कि हाँ निम्न निम्न प्रकार के होते हैं, जैसे कि अशिक्षा, उद्योग की कमी, सामाजिकरण, प्रौद्योगिकी का निम्न स्तर निम्न स्तर, फोर्थ हो गया। फिफ्थ है आपका श्रम की मांग और पूर्ति में असंतुलन, जनसंख्या में तीव्र वृद्धि, प्राकृतिक प्रकोप, तकनीकी परीक्षण, ग्रामीण गृहस्थता, आर्थिक कारण, ये सारे हम लोग निम्न प्रकार डालेंगे। फिर आ जाता है सेकंड टॉपिक जो लेते हैं वो है अशिक्षा। फिर बच्चों को अशिक्षा के बारे में, जैसे कि हमने टेन टॉपिक्स बताया कि हाँ ये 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 कमी होती है, उसमें हमने पहला टॉपिक लिया अशिक्षा। फिर उनको हम लोग विस्तार पूर्वक बताएँगे कि अशिक्षा से कैसे गरीबी उत्पन्न होती है, क्या क्या कारण है, फिर ये सारी चीज़ें बेसिक नॉलेज उन्हें देंगे। फिर आता है
जैसे अशिक्षा,
टॉपिक डालने के बाद उसकी व्याख्या करेंगे। भारत में सन 2021 की जन जनगणना के अनुसार अब तक जनसंख्या का केवल 77 परसेंट भाग्य साक्षर है। इस प्रतिशत में वो व्यक्ति भी सम्मिलित हैं जो मामूली रूप से पढ़ लिखना पढ़ लिखना सकते हैं, पढ़ लिख सकते हैं। भारत में पुरुषों की साक्षरता दर 82.14 परसेंट है। वहीं महिलाओं की साक्षरता दर केवल 65.46 है। महिलाओं में कम साक्षरता का कारण परिवार और आबादी आबादी की जानकारी कमी है, जो कि भारत में निर्धनता के कारण प्रधान प्रधान कारण है। फिर अशिक्षा में भी ज्ञानात्मक, बोधात्मक एंड अनुप्रयोगात्मक लिखेंगे इसी प्रकार। फिर नेक्स्ट पेज आते हैं। जैसे बताया कि ज्ञानात्मक, बोधात्मक सेम यही सारे शिक्षण, छात्र अध्यापिका क्रिया, छात्र क्रिया, ज्ञानात्मक, बोधात्मक और अनुप्रयोगात्मक थर्ड टॉपिक डालेंगे। फिर श्यामपट कार्य, जैसे कुछ कुछ मेन पॉइंट्स हैं, जैसे बच्चों को आप एज अ लेसन प्लान में हाईलाइट करके दिखा सकते हैं, जिसकी वजह से अच्छा लगेगा देखने में भी और बच्चों को भी अच्छे से समझ में आएगा। उनको अलग आप रोलर पॉइंटर या फिर ब्लैक बोर्ड पे अच्छे से समझा देंगे तो उन्हें भी समझ में आएगा अच्छे से और आपका लेसन प्लान भी अच्छा दिखेगा। जैसे कि पहला मेन पॉइंट है कुल साक्षर, भारत में कितने साक्षर जनसंख्या है वो 77 परसेंट है। एज अ मैंने हाईलाइट किया है, आप लोग भी कर सकते हैं। पुरुषों की साक्षरता दर कितनी है वो मैंने दिखा दिया है, महिलाओं की कितनी है वो दिखा दिया है। फिर आता है हमारा थर्ड पॉइंट यानी कि उद्योगों की कमी। सेकेंड पॉइंट था निम्न स्तर में, लेकिन हम यहाँ पे थर्ड पॉइंट डाले हैं। फिर आता है उद्योगों की कमी से क्या क्या कारण है, फिर डालते हैं, व्याख्या करेंगे। भारत में आदमी का प्रमुख उद्योग शहरी क्षेत्र तक ही सीमित है, ग्रामीण क्षेत्र में उद्योगों का उचित विकास नहीं हुआ है, जिस कारणवश वहाँ पर बेरोजगारी में वृद्धि होती है। 2015 के बाद में भारत में उद्योगों की कमी को दूर करने के लिए कई योजनाएँ प्रोत्साहन के के रूप में शुरुआत की गई, जैसे made in India, startup, skill India, Bharat. Bharat ease of doing business index में सिक्सटी थ्रीवें स्थान पर है। ऐसे आप छोटी छोटी मोटी जो आपके पास नॉलेज है वो आप ऐसा सैमपट में दिखा सकते हैं या बच्चों के सामने अपनी जिज्ञासा दिखा के बच्चों को बता सकते हैं कि हाँ हाँ ये ये चीज़ें हैं। फिर नेक्स्ट आता है शिक्षण बिंदु क्या है, छात्र अध्यापिका क्रिया, फिर वही सेम प्रोसेस, फिर उसमें भी ज्ञानात्मक, बोधात्मक, अनुप्रयोगात्मक। फिर फिर इसको ease of doing business index में सिक्सटी थ्रीवा स्थान है, हाईलाइट करके बच्चों के सामने दिखा सकते हैं। फिर फिर आता है जनसंख्या या या तो नौकर बना, बनेगी या तो मालिक, अर्थात यदि भारत में उद्योगों की संख्या बढ़ती है तो जॉब्स की संख्या भी बढ़ेगी। यदि उद्योग ग्रामीण क्षेत्रों में स्थापित हो गए तो भारत विश्व में एक बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में उभरेगा।
फिर ये बच्चों को बता सकते हैं आप। फिर उसके बाद मुख्य योजनाएँ क्या क्या लाई गई है, सरकार ने क्या क्या मुख्य योजना लाए हैं कि हाँ अपने इंडिया में ही स्टार्टअप हो, जैसे कि वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, इसके बारे में बच्चों को आप बेसिक नॉलेज दे सकते हैं, उनसे उनका भी ज्ञान इंक्रीज़ होगा और आप लोग का भी। मेड इन इंडिया क्या है, स्टार्टअप क्या है, स्किल इंडिया क्या है, ये सारी चीज़ें आप बच्चों को छोटी मोटी एज अ जनरल नॉलेज के भी बेस पे बता सकते हैं। फिर आता है श्यामपट्ट सारांश कि अब तक आपने कितना बच्चों को समझाया as a black board work. कुछ साक्षरता संख्या, जैसे कि मैंने बताया था आप लोगों को कि हाँ ये कुछ मेन पॉइंट्स हैं जो कि बच्चों को आप ब्लैक बोर्ड पे दिखा सकते हैं, तो वही सारी चीज़ें लिखी हुई हैं कि हाँ पुरुषों की संख्या कितनी है, साक्षरता दर है महिलाओं की है, आ, कितना इंडेक्स है हमारा ease of doing business में, फिर one district one product, made in India, startup skill, ये सारी चीज़ें श्यामपट्ट सारांश यानी ब्लैक बोर्ड वर्क पे दिखा सकते हैं। फिर पुनरावृत्ति के क्वेश्चन है, बच्चों से जो बेसिक नॉलेज के बारे में पूछ सकते हैं कि हाँ बच्चों को कितना आया समझ में, कितना नहीं आया, जैसे कि निर्धनता के कारण बताइए, अशिक्षा क्या है स्पष्ट कीजिए, उद्योग की कमी स्पष्ट कीजिए, मुख्य योजनाएँ के भी नाम लिखिए। फिर निरीक्षण कार्य क्या है, छात्र अध्यापिका कक्षा में घूम घूम कर निरीक्षण कर कार्य करेंगे। गृह कार्य क्या है, अशिक्षा को कैसे सुधारा जाए और जनसंख्या को कमी को कम करने का कोई दो उपाय बताइए, तो बच्चे गृह कार्य में करके आएंगे। फिर आई क्विकली एक रिकैप कर लेते हैं। Thank you friends, मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। और भी लेसन प्लान पाने के लिए प्लीज़ कमेंट करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you. Thank you friends.